प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस सहित विपक्षी दलों पर निशाना साधते हुए कहते हुए कहा कि कुछ लोगों ने उन्हें मारने के लिए भली भांति के लोगों को सुपारी दे रखी है, लेकिन भारत के गरीब मध्य वर्ग, आदिवासी, दलित, अन्य पिछड़ा वर्ग, ओबीसी समेत हर भारतीय आज मोदी का सुरक्षा कवच बना हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि 2014 में इन लोगों ने मोदी की छवि धूमित करने का संकल्प लिया है और अब इन लोगों ने संकल्प ले लिया है कि मोदी तेरी कब्र खुदेगी। मोदी ने रानी कमलापति रेलवे स्टेशन और आला हजरत निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन के बीच चलने वाली वंदे मातरम एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना करने के बाद वहाँ मौजूदा लोगों को संबोधित करते हुए ये बड़ी बात कही थी। वहीं पीएम मोदी ने कांग्रेस पर हमला जारी रखते हुए कहा कि आज एक अप्रैल के इस कार्यक्रम पर हमारे कांग्रेस के मित्र ये बयान जरूर देंगे कि ये मोदी तो अप्रैल फुल मना रहे हैं, लेकिन आप देखिए एक अप्रैल को ये ट्रेन चल पड़ी है। ये हमारे कौशल, सामर्थ्य और हमारे आत्मविश्वास का प्रतीक है। मोदी ने कहा कि कांग्रेस एक ही परिवार को देश का प्रथम परिवार मानती रही है। प्रधानमंत्री ने कहा कि 21वीं सदी का भारत अब नए सोच और नए दृष्टिकोण के साथ काम कर रहा है। पहले की सरकारें तुष्टिकरण में इतना व्यस्त रही कि देशवासियों के संतुष्टिकरण का उनका ध्यान नहीं गया। वे वोटों की तुष्टिकरण में जुटे हुए हैं और हम देशवासियों के संतुष्टिकरण पर समर्पित हैं। अब आने वाले समय में यानी 2024 को लेकर भी मोदी ने बड़ी बात कही। उन्होंने कहा कि इस बार फिर से जनता यानी देश की जनता इस बार 2024 में फिर से भाजपा की सरकार बनाना चाहती है, क्योंकि लगातार हर वर्ग के लोग भाजपा के साथ जुड़ रहे हैं। इससे लगता है कि 2024 में एक बार फिर से भाजपा की सरकार देश में अपना झंडा लहराएगी।